नमस्कार दर्शकों, मैं डॉक्टर अंशुल शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे आज के इस विशेष कार्यक्रम में। दर्शकों, आज हम बात करने वाले हैं उन तकनीकों या ये कहें कि टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में जिससे हम अपनी याददाश्त को बढ़ा सकते हैं। और इसी विषय पर बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं हिमाचल प्रदेश प्रशासनिक सेवा 2003 के अधिकारी व वर्तमान में स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट हिमाचल के डायरेक्टर श्री राजीव कुमार जी। सर, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
दर्शकों, इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि Rajiv ji Limca book of world record holder भी हैं अपनी शार्प मेमोरी के लिए, और इसी विषय पे हम उनसे जानना भी चाहेंगे कि कैसे हम अपनी मेमोरी को बढ़ा सकते हैं या ये कहें कि हम अपनी याददाश्त को और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो सर, सबसे पहले तो मैं आपसे यही जानना चाहूँगा कि आपको ये सब करने की प्रेरणा कैसे मिली या आपने ऐसी क्या मेहनत की या कौन से वो ऐसे टिप्स थे जिससे आपने अपनी मेमोरी को इस काबिल बनाया?
देखिए, प्लस टू के बाद <clears throat> मैंने एक मर्चेंट नेवी का कोर्स ज्वाइन किया था। उसमें बहुत सारी चीज़ों को याद करना पड़ता था। तो धीरे धीरे कहीं से कुछ छोटी छोटी टेक्निक्स पढ़ी कि किस तरह उसको याद किया जाए और उसको धीरे धीरे बढ़ाता गया। जैसे शुरू में मैंने पढ़ा था कि किस तरह से दस चीज़ों को याद करने की कोई टिप है। धीरे धीरे उसको ट्वेंटी फाइव किया, हंड्रेड किया। फिर ऐसी टेक्निक्स मैंने खुद की डेवलप करी कि जिसके आप एक हज़ार तक चीज़ों की लिस्ट को एक बार में पढ़ के या दो बार पढ़ के उसको याद कर सकते हैं।
जी, तो मतलब कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि जो टिप्स आपने अपने लिए सीखी वो टिप्स अपना के बाकी के लोग भी अपनी मेमोरी को बढ़ा सकते हैं।
हाँ जी।
तो सर, मैं ये जानना चाहूँगा कि इस इन टिप्स के पीछे बेसिक कंसेप्ट क्या रहता है, कैसे मेमोरी पावर को इंक्रीज़ किया जाता है?
जी बिल्कुल। देखिए, जैसे कि आप जानते हैं साइंटिफिकली ये प्रूव हो चुका है कि एक मनुष्य जो है अपने दिमाग का लगभग दस प्रतिशत जो हिस्सा वो यूज़ कर पाता है।
जी।
अगर हम थोड़ा सा भी और यूज़ करें तो हम लाइफ में, एजुकेशन में बहुत जल्दी सक्सेस हासिल कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि ब्रेन के पार्ट्स की, जो बेसिक है, जो टेक्निक, जिन टेक्निक्स पे मैं काम करता हूँ, जिनकी वजह से मैं खुद अपनी एचएस की स्टडी में जिन टेक्निक्स को मैंने इम्प्लीमेंट किया था, वो है लेफ़्ट और राइट हेमिस्फीयर की जब हम बात करते हैं। नाइनटीन सिक्सटीज़ की बात है, एक रशियन न्यूरोसाइकोलॉजिस्ट थे, एक किसी ब्रेन पेशेंट को, एक पेशेंट को स्टडी कर रहे थे जिसको कि एपिलिप्सी की प्रॉब्लम थी, जिसको बोलते हैं कि मिर्गी के दौरे पड़ते हैं। तो उसको जब वो स्टडी करते थे तो उन्होंने ऑब्जर्व किया कि उनके एक पार्ट से इलेक्ट्रिक करंट मूव कर रहा है दूसरे पार्ट के लिए, तब उनको वो प्रॉब्लम आती थी। तो उन्होंने क्या कि लेफ्ट और राइट हेमिस्फीयर के बीच का जो कनेक्शन उसको काट दी, जब बंडल ऑफ नर्व्स थी। फिर उसके बाद उन्होंने पेशेंट को स्टडी किया तो उन्हें कुछ बहुत यूनिक सा बिहेवियर उन्होंने ऑब्जर्व किया और उस बिहेवियर के बेस पे उन्होंने ऑब्जर्वेशन अपनी फाइंडिंग दी कि जो हमारा लेफ्ट हेमिस्फीयर है उसका कुछ और काम है, राइट हेमिस्फीयर कुछ और काम है। जैसे हम लेफ्ट हेमिस्फीयर की बात करते हैं तो लेफ्ट हेमिस्फीयर में Language, mathematic, reasoning, repetition, logic, इन चीज़ों पे एक्सपर्टीज़ है इसकी।
जी।
राइट हेमिस्फीयर की बात करते हैं तो that is a creative pictures. इस टाइम हम जो पिक्चर्स देख पा रहे हैं वो काम राइट हेमिस्फीयर का है। नए नए तरीकों से काम करना, एडवेंचर, क्रिएटिविटी, ये सारी की सारी चीज़ें जो राइट हेमिस्फीयर की हैं। तो हम क्या करते हैं नॉर्मली जो हमारा एजुकेशन सिस्टम इस तरह से बना है कि वो प्योरली लेफ्ट हेमिस्फीयर पे फोकस करता है। जो एक ब्रेन का जो 50 परसेंट जो पावर एक हिस्सा है वो अनयूटिलाइज रहता है।
जी।
तो जो मैंने टेक्निक्स डेवलप की वो राइट हेमिस्फीयर के यूज़ को भी एम्फेसाइज करती हैं। दोनों ब्रेन के पार्ट्स को हम इक्वली यूज़ करते हैं तो वो चीज़ें हमें भूलती नहीं हैं। जैसे आपने कभी देखा मूवी देखने जाते हैं, मैं आपसे आज से पाँच साल पहले भी जो आपने मूवी देख रखी है, अगर आप से मैं उसके बारे में पूछूँ तो आप अभी भी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट स्टोरी उसकी सही बता दोगे, लेकिन जो आपने छः साल पहले पढ़ रखा है जो टेक्स्ट है उसके बारे में कुछ पूछूँगा तो वो मुश्किल आएगी।
जी। जी।
क्योंकि जब हम दोनों ब्रेन पार्ट्स की इकट्ठी बात करते हैं तो हमारी जो मेमोरी है that is at the peak. वही जो मेरी टेक्निक्स हैं उस पर बेस्ड हैं सारे।
जी, तो कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि अगर हमें अपनी मेमोरी को बूस्ट करना है तो हमें अपने ब्रेन के दोनों पार्ट्स को साइमल्टेनियसली यूज़ करना होगा।
यस जी बिल्कुल।
तो सर मैं आपसे यही जानना चाहूँगा कि ऐसी कौन सी टेक्निक्स हैं जिनसे हम अपने इन दोनों पार्ट्स को एक्टिवली यूज़ कर सकते हैं?
जैसे फर्स्ट मेन टेक्निक जिसको बोल सकते हैं, अगर आपने प्योरली चीज़ों को याद करना है तो उसकी निमोनिक टेक्निक्स हैं।
जी।
एक मैं छोटा सा एग्जांपल देता हूँ आपको। आपने एक कंट्री है जिसका नाम ऑस्ट्रिया है, उसकी कैपिटल है वियना, आपने उसको याद करना।
जी।
तो मैं क्या करूँगा, आप जो वर्ड है उसमें से आप कोई कोड ढूंढेंगे अपनी लैंग्वेज का जो आपके लिए फेमिलियर हो, और जिस चीज़ को याद करना उसका कोड ढूंढेंगे और दोनों को एक इमेजिनरी स्टोरी से जोड़ देंगे। Let's say Austria का हमने कोड ले लिया, ऑस ट्री, एक ट्री है जिसके ऊपर ओस पड़ी है।
होश पड़ी।
आपको मतलब किसी तरह से कॉम्बिनेशन, चाहे वो हिंदी का, इंग्लिश का, जो भी आपकी लोकल लैंग्वेज है, ऑस ट्री बन गया किसका कोड। दूसरी तरफ कैपिटल है वियना, उसका कोड ले लिया वीणा। तो जस्ट आप इमेजिन करो कि आप सुबह मॉर्निंग वॉक पे निकले, आपने एक पेड़ देखा, उसके ओस गिरी और वहाँ पे एक आदमी बैठ के वीणा बजा रहा, राइट। इतनी सी आपकी इमेजिनरी स्टोरी बन गई। अब आपने इसको रिकॉल कैसे करना, लेट्स से एग्जामिनेशन हॉल में आपको क्वेश्चन आता है, चार ऑप्शन दिए हैं, उसमें एक वीणा भी है, ऑस्ट्रिया की कैपिटल। तो आपने सिंपल क्वेश्चन से वो देखना कोड क्या था उसका, ओस ट्री, आंसर भी वहीं पे है। ओस ट्री कहाँ देखा था आपने, मॉर्निंग वॉक करते वहाँ क्या हो रहा था, पेड़ पे आदमी वीणा बजा रहा था, वीणा किसका कोड है, वियना का। तो जस्ट एक बार पढ़ के आपको वो चीज़ याद होगी, जस्ट लिंकिंग से, इमेजिनेशन से, क्रिएटिविटी से। जैसे जैसे आप लेफ्ट और राइट हेमिस्फीयर को यूज़ करेंगे वैसे वैसे आपकी जो मेमोरी है वो बहुत एनहांस होगी, आपको चीज़ें नहीं भूलेंगी। इसके अलावा बहुत ये तो आगे कुछ चीज़ें जो जहाँ आपको प्योरली चीज़ें याद करनी है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें जहाँ पे कंसेप्चुअल है, ठीक है, उसके लिए आप रिवीजन टेक्निक यूज़ कर सकते हैं।
जी।
साइंटिस्ट कहते हैं, एक साइकोलॉजिस्ट हैं एविनॉश, उन्होंने मेमोरी पर रिसर्च की तो उन्होंने ये कंक्लूजन निकाला कि within twenty four hours we forget around eighty percent of the material.
ठीक है, और लगभग एक महीने के एंड में हमें पाँच दस परसेंट ही चीज़ें याद रह जाती हैं।
यस।
तो उसके लिए मैंने एक टेक्निक डेवलप की, रिवीजन टेक्निक। तो उसके लिए आप सुबह उठ, जल्दी उठ के अगर आप आधा घंटा लगाते हैं उस पर चीज़ों को रिवाइज़ करने के लिए, स्कैन करने के लिए, जो कि आजकल आपने पढ़ रखा।
जी।
लेट से आपके पास चार टॉपिक हैं, मैथ, इंग्लिश, हिंदी या एनी अदर टॉपिक, और मैथ में मान लीजिए आप पाँचवें टॉपिक तक पढ़ चुके हैं, तो आज आप सुबह उठेंगे, कल सुबह उठेंगे तो उसको आप सवेरे के तीन चार चैप्टर रिवाइज़ कर लो। रिवाइज मीन स्कैनिंग, जल्दी जल्दी, नेक्स्ट डे नेक्स्ट वाले कर लो।
जी जी।
तो इस तरह से क्या होगा, एग्जामिनेशन के लास्ट डे तक आपको जो है स्पेसिफिक टाइम नहीं निकालना पड़ेगा। आप जो मॉर्निंग का टाइम है अगर उसी को आप यूटिलाइज करेंगे, बाकी टॉपिक कर लो, जैसे दस मिनट आपने मैथ के लिए कर ली, दस मिनट इंग्लिश के लिए कर ले, तो किसी भी एग्जामिनेशन का प्रेशर नहीं रहेगा।
जी।
एकदम से जब भी एग्जाम आएगा, ऐसा नहीं है कि आप पाँच दिन सिर्फ रिवीजन पे रह, करते रहोगे। रिवीजन एक आपने नोटिस किया, एक तो थोड़ा सा बोरिंग प्रोसेस है, सेम चीज़ को बार बार करना, it's not so easy.
जी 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 ji.
तो अगर आप उसको चंक्स में करोगे, और morning is the best time, जब आप रिलैक्स होके उठते हैं तो चीज़ें आपको एक्टिव रहता, आप चीज़ों को जल्दी रिसीव करते हैं, रिलैक्स होके उठता है, तो वो चीज़ें लॉन्ग टर्म तक के लिए आपको याद रहती हैं।
हमारा ब्रेन एक्टिवली काम कर रहा होता है। जी। तो सर मतलब कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि अगर हम निमोनिक्स टेक्निक्स को अच्छे से यूज़ करते हैं, नॉन ऑब्वियस चीज़ों को जोड़ते हैं ची, अपने चीज़ों के साथ, तो शायद हम उन्हें ईज़िली रिकॉल कर पाएंगे।
हाँ जी, हाँ जी, इमेजिनरी, बिल्कुल।
सर इसमें एक जो निश्चित तौर पे आज के युवा मुझे लगता है बहुत फेस करते हैं वो ये कि अ, हमें जब भी हम किसी चीज़ को आंसर करना चाहते हैं या ये कहें कि हम उनको क्वेश्चन पढ़ते हैं तो हमें ऐसा लगता है इंस्टेंटली एक आंसर दिमाग में आता है।
हम्म
ये कहें कि सबकॉन्शियस माइंड हमें कभी कभार एक आंसर देने की कोशिश करता है।
हम्म हम्म हम्म
इस इस मेथड को भी यूज़ किया जाता है मेमोरी बूस्टिंग में और कैसे इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं?
जी बिल्कुल, मैं अब आपको एक ऐसी टेक्निक बताऊंगा सबकॉन्शियस माइंड की जिससे कि आपके लगभग हंड्रेड में से टेन क्वेश्चन, दस क्वेश्चन आपके ठीक हो सकते हैं, एज़ कंपेयर टू कि those others जो इस टेक्निक को यूज़ नहीं कर रहे हैं।
जी।
अब हुआ कि एक बार मैं चंडीगढ़ में था, मेरे एक फ्रेंड शाम को, अगले दिन उनका एग्ज़ाम था, तो मेरे को कहते कि आप मेमोरी टेक्निक्स पे काम करते हैं, आपने बुक लिखी, तो मेरे को कुछ टेक्निक बताओ कि कल मेरा कुछ स्कोर बढ़ जाए। मैं क्या कल तुम्हारा एग्ज़ाम है और मेरे को आज पूछ रहे हो, चलो फिर भी मैं आपको एक टेक्निक बताता हूँ। उनको मैंने टेक्निक बताई कि आपने सिंपल एक चीज़ करनी, पर ये टेक्निक उन चीज़ों में लगती है जो चीज़ें एटलीस्ट आपने एक बार पढ़ रखी है।
यानी कि रीडिंग ज़रूरी है। जी।
रीडिंग जरूरी है। वो क्या हो, सबकॉन्शियस माइंड में कहीं ना कहीं चीज़ स्टोर होगी, राइट।
जी।
आप जब एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं, आप एक एवरेज फार्मूला रख लीजिए कि हंड्रेड में से टेन क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो आपने पढ़े होंगे लेकिन उस टाइम आपको वो रिकॉल नहीं हो पाएंगे।
जी।
तो उसमें आपने ऐसे करना, जैसे आपने आंसर चार आंसर्स पढ़े और सबकॉन्शियस माइंड आपको जो फर्स्ट फीलिंग आती है कि this will be the answer without applying any logic, subconscious mind will give you a hint for fraction of second, तो आपने उसको क्लिक करना है। पर ये यूज़ वही करना जहां आपने एटलीस्ट उसको पढ़ रखा हो, ऐसा नहीं कि आप रैंडमली कहीं भी कर सकते हैं, ठीक है।
जी, मतलब तुक्का नहीं मारना है, ये रीडिंग होनी ज़रूरी है।
हाँ जी, तुक्का नहीं मारा, लेकिन कुछ एटलीस्ट आपने एक रीडिंग, कई बार होता है कि हमने एग्जामिनेशन से एक महीने पहले बहुत अच्छे से चीज़ें याद कर रखी हैं, लेकिन हुआ कि एग्जामिनेशन के लास्ट मोमेंट तक एक महीना पहले हम रिवाइज नहीं कर पाए, तो चीज़ें कहीं ना कहीं ब्रेन के अंदर स्टोर्ड हैं, लेकिन हम उनको रिकॉल नहीं कर पाए।
जी। जी।
उन चीज़ों में ये चीज़ बहुत एप्लीकेबल होती है। फिर उसका जब एग्ज़ाम हो गया, उसके नेक्स्ट डे मिला मैं उसको, उसने बोला मेरे लगभग 12 से लेकर 15 तक क्वेश्चन उस टेक्निक से ठीक हुए। अदरवाइज कहते हैं मैं हर बारी क्या करता था, उसमें लॉजिक लगाता था। फिर उसके बाद जब वो लॉजिक लगाना शुरू करते हैं उसमें प्रॉब्लम आती है। सबकॉन्शियस माइंड कुछ टाइम के लिए, फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के लिए आपको हिंट देता है। तो आप आज की डेट में जो कंपटीशन इतना ज़्यादा बढ़ चुका, अगर आप सोच लीजिए कि हंड्रेड में से टेन क्वेश्चन भी आप पे हो गए तो आपका लेवल कहाँ एकदम से ऊपर आ जाएगा।
जी, जी, निश्चित तौर पे सबकॉन्शियस माइंड हमें वहाँ हेल्प कर सकता है जहाँ हम रैंक स्कोर करना चाहें, और उसके लिए रीडिंग बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल। हाँ जी।
सर, ऐसा बहुत बार देखा गया है, बहुत से स्टूडेंट्स भी इस तरह का कंप्लेन करते हैं। हम जब अपने स्टूडेंट लाइफ में थे, हमारे साथ भी ये सब हुआ है कि हम रीडिंग करने तो बैठ जाते हैं, पर जल्दी ही ऐसी थकावट सी फील करते हैं, ऐसा लगता है कि नहीं अब नहीं होगा हमारे से।
हम्म। हम्म।
उस फटीग, उस थकावट को दूर करने के लिए भी क्या कोई ऐसे मेथड्स हैं जिनसे हम उनसे भी बच सकते हैं थकावट से और फ्रेश फील करें?
हम्म। ठीक है, जैसे मैंने अभी शुरू में आपको लेफ्ट और राइट हेमिस्फीयर की कंसेप्ट बताई है, ठीक है। आप मूवी देखने जाते हैं, तीन घंटे मूवी देख लेते हैं, वहाँ नहीं थकावट होती है, ठीक है।
जी। जी। नहीं।
यूट्यूब पे रात को दस बजे आप रील्स देखना शुरू कर दो, एक कब बज जाता पता नहीं चलता।
जी।
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पे लेफ्ट और राइट हेमिस्फीयर दोनों को यूज़ कर रहे हैं। लेफ्ट है आप सुन रहे हैं उसको, राइट हेमिस्फीयर ब्रेन का राइट हेमिस्फीयर जो उसको देख रहा है, दोनों का इक्वल बैलेंस बना हुआ, ठीक है।
जी।
तो हमने क्या करना, स्टडीज़ को इस तरह से कन्वर्ट करना है कि जो आपका जो जो भी चीज़ें हैं उनको हम दोनों हेमिस्फीयर जो उनको यूज़ कर सकें। आप स्टडी में भी थकान नहीं फील करोगे।
जी।
आप अपने नोट्स बनाइए, डायग्राम टाइप, पिक्टोरियल, ठीक है, आप उस पर काम कीजिए।
जी।
या आप इमेजिनेशन, आज की डेट में तो हर चीज़ पे लगभग यूट्यूब पे आपके जो है सोशल मीडिया उस पर कुछ ना कुछ मटेरियल आपको मिल जाता। आपने कुछ चीज़ें याद करनी है, लेट्स से हिमाचल के टेम्पल्स आपने याद करना है, तो ठीक है टेक्स्ट फॉर्म में आप पढ़ के थोड़ी देर बाद बोर हो जाएंगे, लेकिन आप अगर एक यूट्यूब वीडियो देख लें साथ के साथ उसको लिंक कर लें, कुछ अगर पिक्चर्स लेके उसकी वहाँ पर आप पेस्ट करके लगा दें तो चीज़ें आपको याद हो जाएंगी।
जी।
अब हिस्ट्री की हम बात करते हैं, बहुत सारी जो हिस्ट्री के टॉपिक्स हैं, मॉडर्न इंडिया है, एंशिएंट है, उसमें मूवीज़ आ चुकी हैं।
जी।
जैसे महात्मा गांधी की जी की हमने जो <clears throat> लाइफ के बारे में पढ़ना, उन्होंने क्या क्या किया, स्वतंत्रता संग्राम और फ्रीडम स्ट्रगल, उनका क्या क्या योगदान रहा, तो उन पे मूवीज़ हैं, मेकिंग ऑफ द महात्मा, अलग अलग मूवीज़ हैं, भगत सिंह पे मूवीज़ हैं।
जी। जी, जी, जी।
तो मैं तो मेरे से स्टूडेंट पूछते हैं, मैं उनको पहले ये कहता हूँ कि आप पहले वो मूवीज़ देखो, फिर हिस्ट्री को पढ़ो। फिर अगर आप उसको पढ़ेंगे तो जब आप पढ़ेंगे तो वो आपकी ना वो पिक्चर माइंड में चलना शुरू हो जाएगी। तो आपने जो क्वेश्चन पूछा कि बोर हो जाते हैं, वो इसलिए बोर होते हैं क्योंकि सिर्फ हम लेफ्ट हेमिस्फीयर यूज़ कर रहे हैं, लेफ्ट हेमिस्फीयर रेपिटेशन, वो कुछ टाइम के बाद जो है बोर होना स्वाभाविक है।
जी। जी। सर अ, एक आपने बहुत अच्छा सुझाव दिया कि हम पहले उसको विजुअली उस चीज़ को देखें जिसके बारे में हम पढ़ना चाह रहे हैं।
हाँ जी।
अ, बहुत बार ऐसा भी होता है या ये कहूँ कि मेरे साथ भी ऐसा बहुत बार हुआ है कि मैं किसी चीज़ को देख पढ़ने के लिए या याद करने के लिए, किसी चीज़ को समझने के लिए कोई वीडियो देखना शुरू करता हूँ। जैसे आपने कहा कि यूट्यूब पे भी आजकल बहुत कुछ है।
हाँ जी।
अगर हम इन चीज़ों पे जाते हैं तो हमें डिस्ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा मिलती है या ये कहें कि हम कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं चीज़ों की ओर।
हाँ जी। हाँ जी।
तो क्या कोई ऐसे मेथड्स भी हैं जिससे हम कंसंट्रेटेड रहें कि सिर्फ जिस चीज़ के लिए हम पढ़ाई कर रहे हैं हमारा ध्यान ना भटके? तो क्या इन पे भी हम कुछ काम कर सकते हैं?
बिल्कुल, इसके लिए जैसे हम कंसंट्रेशन की अगर हम बात करते हैं तो कंसंट्रेशन के लिए आप एक काम कर सकते हैं, अपने घर में बैठ के एक प्लेन पेपर लीजिए, उस पर कुछ ड्राइंग्स बना लीजिए, एक सेंटर डॉट, सर्कल्स, बड़े बड़े सर्कल्स, स्क्वेयर्स, ट्रायंगल्स।
जी।
आप मेरे यूट्यूब चैनल पर भी उसको देख सकते हैं, ठीक है।
जी, जी, जी।
और सुबह उठ के आपने पाँच मिनट के लिए उसको उस पर कंसंट्रेट करना। ये टेक्निक आप, अब यही टेक्निक क्यों काम करती है? किसी चीज़ पे हम कंसंट्रेट कर रहे हैं, बैकग्राउंड में पिक्चर चेंज हो रही हैं। जब भी पिक्चर की बात आ गई, जब भी चेंज की बात आ गई, जब भी समथिंग न्यू की बात है, that is the right hemisphere.
Okay.
एक चीज़ को रिपीट करने की बात आ गई, वो is part of left hemisphere. फिर से हमने क्या किया, दोनों को इकट्ठे काम पे लगा दिया, तो उससे आपकी कंसंट्रेशन बढ़ेगी।
जी, जी।
इसके अलावा सबकॉन्शियस माइंड की टेक्निक्स है जो आपके बिहेवियर को 90% कंट्रोल करता है, लेकिन हमें कॉन्शियस लेवल पे नहीं पता है। Let us say subconscious, simple सी टेक्निक आपको बता दूं, आप अगर मेडिटेशन करते हैं तो ठीक है, अगर नहीं करते हैं तो और मैं टेक्निक बताऊंगा। जब आप मेडिटेशन करते हैं और आप एक रिलैक्स स्टेट में हैं, उस स्टेट पे आपने खुद को कुछ कमांड्स देनी है, जो भी आप बिहेवियर चेंज करना चाहते हैं
जी, मतलब कुल मिला के हमें अ, अपने दिमाग को फ़ोकस करवाना है, हमें खुद दिमाग में भी ये चीज़ अ, दृढ़ निश्चय होना चाहिए कि हम डाइवर्ट ना हों।
उसके लिए आपके सबकॉन्शियस माइंड पे डायरेक्टली स्टेटमेंट डाल देनी मैंने।
जी।
Let us से एक स्टूडेंट है जिसकी मेमोरी अच्छी नहीं है, आप उसको बार बार बोलते हैं कि नहीं आपकी मेमोरी तो बहुत अच्छी है, लेकिन उसके टीचर्स ने, पेरेंट्स ने उसको बोल के रखा हो बार बार कि नहीं तो आपकी मेमोरी अच्छी नहीं है।
जी, जी, जी।
आप उसको जितना मर्जी बोलते रहो वो नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर डायरेक्टली उसके हम सबकॉन्शियस माइंड में उस स्टेटमेंट को डाल देते हैं, जब हम रिलैक्स स्टेट ऑफ माइंड में, जैसे मेडिटेशन स्टेट में है, उस टाइम वो ये स्टेटमेंट खुद को देता है, I have good memory, मेरी मेमोरी अच्छी है, मेरी कॉन्सेंट्रेशन अच्छी है, मेरा पढ़ाई में मन लगता है।
जी।
तो इस तरह की स्टेटमेंट्स है तो पॉजिटिव स्टेटमेंट जब वो सबकॉन्शियस माइंड में स्टोर होना शुरू हो जाएंगी तो हमारा बिहेवियर ऑटोमेटिकली वैसे चेंज होना शुरू हो जाएगा, बिना किसी बाहर की एक्स्ट्रा आपको गाइडेंस के या परसुएसिव उसके।
जी। जी, जी। जी। जी।
एक स्टेज और टेक्निक मैं आपको बताता हूँ जो मेडिटेशन नहीं कर पाते हैं। रात को जब हम सोते हैं, बेड पे चले गए, एक स्टेज आती है जब लगता लगने की अब नींद आने वाली है, अभी हम सोए भी नहीं हैं और जाग भी नहीं रहे हैं, एक बीच की स्टेट आती है, कुछ सेकेंड ट्रांस की स्टेट आती है, कुछ सेकंड्स के लिए आती है।
जी। ट्रांस सी स्टेट में हम रहते हैं। जी।
अगर आपने अपने बिहेवियर को चेंज करना तो उस स्टेट पे आप अपने आप को पॉजिटिव कमांड्स दो।
आपको नेक्स्ट डेट से उसका इफ़ेक्ट दिखना शुरू। It is such a powerful technique.
कुल मिला के कहा जा सकता है कि हमें अपने अंदर पॉजिटिविटी को भरना है, खुद पे विश्वास रखना है कि हम कर सकते हैं।
पॉजिटिव जो भी आप करना चाहते हैं, लोगों की नेगेटिविटी को छोड़ दीजिए साइड में।
जी, जी। सर एक अ, मेरे दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा था, मुझे लगता है बहुत से हमारे दर्शक भी इस बात से इत्तेफ़ाक रखते होंगे कि हम लोगों ने मैंने भी अपने आसपास भी ये देखा है कि बहुत से बच्चे पढ़ाई करते हुए म्यूज़िक सुनते हैं।
हाँ जी।
ऐसा बहुत बार देखा गया है कि वो अपने वो वो भी ये कहते हैं कि जब हम म्यूज़िक सुनते हैं इस तरह से तो हम शायद अच्छा पढ़ पाते हैं। तो क्या ये भी टेक्निक मेमोरी बूस्ट करने में हेल्प करती है?
हम्म। या डेफिनेटली। फिर वही बात आई, जब आप टेक्स्ट पढ़ रहे हैं, टेक्स्ट पढ़ रहे हैं आप, लेकिन राइट हेमिस्फीयर जो है उसको कुछ काम नहीं दिया, वो पिक्चर्स और चला देगा बैकग्राउंड में कुछ ना कुछ, उसको कुछ काम दे दो, म्यूज़िक चला लो।
जी।
पर एक चीज़ का ख्याल रखना आपने, I am repeating, जब आप कोई नया टॉपिक पढ़ रहे हैं तो म्यूज़िक आप ऐसा सुनिए जो रिपीटेड, जो आपने पहले सुन चुके हैं उसको, तो आपकी आपकी जो कंसंट्रेशन है वो वहाँ ना जाए।
जी।
लेकिन जब कोई आप रिवीजन कर रहे हैं तो आप नया कुछ म्यूज़िक चलाइए, आपका बैलेंस रहेगा और आपको टाइम का पता नहीं चलेगा।
जी।
इसके अलावा बहुत एडवांस म्यूज़िक हैं, सबलिमिनल परसेप्शन, वो म्यूज़िक है जैसे नॉर्मल म्यूज़िक चल रहा है लेकिन उसके अंदर कुछ हिडन मैसेजेस हैं, जैसे आ मेरी कंसंट्रेशन अच्छी है, मेरी मेमोरी अच्छी है, वो चलता रहेगा, आपको सुनाई नहीं देगा, लेकिन वो अगर आपको हिप्नोटाइज करके हम पूछें कि उस म्यूज़िक के अंदर क्या, तो आप उसको बता पाओगे। इस लेवल तक वो चीज़ें सब आप यूट्यूब पे भी आपको मिल जाएंगे।
मतलब उन उन स्पेसिफिक म्यूज़िक ये कौन से म्यूज़िक रहते हैं सर? जी।
अगर आपको चाहिए होगा तो यूट्यूब चैनल, उस पर भी मैंने इसके बारे में बता के रखा है।
जी, जी।
तो ये स्पेशल म्यूजिक है जो कि आपको सबकॉन्शियस लेवल पे प्रोग्राम कर देगा। जैसे सॉफ्टवेयर होता है ना, सॉफ्टवेयर जैसे जो कंप्यूटर आपने सॉफ्टवेयर डाला वो चल पड़ेगा, लेकिन ब्रेन में भी इतनी रिसर्च हो चुकी है आगे।
जी। यानी कि हमें हमारे दिमाग को हिडन कमांड्स भी देनी है म्यूज़िक के थ्रू।
यस, हिडन कमांड सब लिमिनल, उस पर साइकोलॉजी में बहुत रिसर्च हुई है।
जी। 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 अ, सर एक इसमें अ, और जो कंसेप्ट मुझे लगता है कि जोड़ना चाहिए वो शायद ये कि हमारी फूड हैबिट्स भी हमारी मेमोरी को बहुत ज़्यादा अ, प्रभावित करती हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
तो ऐसी कौन सी फूड हैबिट्स हैं जो हमें ज़रूर अपनानी चाहिए जिससे हमारी मेमोरी बूस्ट हो सके?
डेफिनेटली हमारा शरीर और हमारा माइंड बेसिकली किस चीज़ से बना हुआ, what we ईट, जो हम खाते हैं उसी से है।
ji.
हेल्दी फूड्स, गर्म खाना, फ्रूट्स आप ज़्यादा से ज़्यादा खाइए और अपनी जो बॉडी में विटामिन्स की कमी है उसको पूरा रखिए। जो स्टूडेंट स्टडी, काफ़ी स्टडी करनी, 10-12 घंटे स्टडी करनी पड़ती है, तो उनको चाहिए कि विटामिन बी ट्वेल्व जो है वो उनको ज़रूर लेने चाहिए लंच के बाद, मैं रिकमेंड करूँगा। बाकी डिफरेंट फ्रूट्स हैं, विटामिन सी की, ग्लूकोज़ की, इस तरह की चीज़ें जो हैं उनको डेफिनेटली स्टडी में मेमोरी भी आपकी एनहांस करेंगी, जो आपने जो बताया स्ट्रेस है या थकान हो जाती है उससे भी दूर रखेंगे।
जी। यानी कि अ, हमें एक बैलेंस डाइट के साथ साथ जैसा कि आपने कहा कि विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन सी को इंटेक करना ज़रूरी है।
हंड्रेड परसेंट। हाँ जी।
मैं यहाँ ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि दर्शकों किसी भी सप्लीमेंट को लेने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें।
एक डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए, बिल्कुल।
वो एक अधिक मात्रा में कभी-कभी कुछ सप्लीमेंट्स हमारे लिए हानिकारक भी होते हैं, तो ये बताना ज़रूरी है कि आप किसी भी सप्लीमेंट को लेने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, उसके बाद ही इस तरह का कोई भी आप सप्लीमेंट लें।
हाँ जी।
सर, इसमें एक कंसेप्ट और आता है, या मैंने भी बहुत बार अपने आसपास लोगों को ये चीज़ करते हुए देखा है कि बहुत से जो इंटेलेक्चुअल माइंड्स हैं, जिन्हें मैं ये कहूँ कि बहुत अच्छी अच्छी सर्विसेज में हैं, मैंने देखा सर वो लोग एक एक्स्ट्रा एक्टिविटी में इंडल्ज रहते हैं हमेशा, या ये कहें कि कभी कोई म्यूज़िक कर रहा है या कोई गेम्स एक्टिविटी में इंडल्ज रहता है।
हम्म। हम्म हम्म।
क्या ये सब चीज़ें, या जिसे ये कहें कि आपकी एक multilingual approach, multi dimensional approach, क्या मेमोरी बूस्ट करने में हेल्प करती है, या ये भी आपकी ये कहें कि डिस्ट्रैक्शंस हैं ये?
हम्म। नहीं, ये डिस्ट्रैक्शन नहीं बोल सकते हैं। जैसे मैंने शुरू में बताया कि हम जो है अपने ब्रेन का कितना दस परसेंट यूज़ कर पाते हैं, इतना इतना हिडन पोटेंशियल है जितना हम अपने ब्रेन के बारे में पिछले पाँच हज़ार साल में नहीं जान पाए जितना हमने पिछले पचास साल में जाना।
जी। जी।
तो वही अगर हम कुछ परसेंट और अगर यूज़ कर सकते हैं तो हम मल्टीपल डिफरेंट फील्ड्स में स्टडी में, आपने देखो बहुत सारे स्टूडेंट हैं, इंडिविजुअल्स हैं, वो डिफरेंट फील्ड्स में एक्सेल कर रहे हैं, स्टडी में एक्सेल कर रहे हैं, स्पोर्ट्स में एक्सेल कर रहे हैं, सोशल एक्टिविटी में एक्सेल कर रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता ये डिस्ट्रैक्टेड हैं, डिस्ट्रैक्टर्स हैं, but they are helpful in your studies.
यानी कि हमें मतलब बैलेंस बिठाना तो ज़रूरी है किसी भी चीज़ के साथ।
डाइवर्सिफाइड रखेंगे आप अपनी एनर्जी को, that's better.
Ji.
Repetition हमेशा जो है आपको वो करता है। Again rapid activity of left hemisphere कुछ अलग अलग करते रहेंगे तो दोनों ब्रेन को आपने यूज़ कर दिया।
यानी कि अ, सर जैसे मैं आपकी बातों से ये समझ पा रहा हूँ कि अगर निचोड़ में कहूँ तो अगर हमें अपनी मेमोरी को बूस्ट करना है तो हमें अपने ब्रेन के दोनों पार्ट्स को एक साथ चलाना होगा।
आपने एक लाइन में पूरा समराइज कर दिया, बाकी टेक्निक्स मैं बता रहा था आपको।
जी। तो तो सर जैसे आपने ट्रिक्स बताई, जैसे निमोनिक ट्रिक्स आपने बताई, या आपने ये कहा कि कंसंट्रेशन को बढ़ाना है, फूड हैबिट्स अच्छी करनी है, ऐसी और ऐसी कौन सी ट्रिक्स हो सकती हैं जिससे हम डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं, छोटी-छोटी ट्रिक्स जिससे हमें इंस्टेंटली वो दिखने शुरू हों असर अपनी मेमोरी बूस्टिंग में?
हाँ जी। मेमोरी बूस्टिंग में जब गाड़ी चलती है, गाड़ी किसी चीज़ से, पेट्रोल से, ब्रेन किसी से चलता है, ग्लूकोज, ऑक्सीजन सबसे जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है।
जी। जी। जी, जी। जी।
तो एक मैं टेक्निक बताता हूँ आपको, जब भी आपको लगे कि आप एकदम से थका हुआ महसूस कर रहे हैं या स्टडी करते टाइम या कुछ स्ट्रेस की वजह से आपको हेडेक हो रही है, पाँच मिनट आपने अप्लाई करने हैं और आपको इंस्टेंटली रिजल्ट दिख जाएंगे। ओपन में चले जाइए, हवा में जहाँ पेड़ हैं, थोड़ा सा फ्रेश हवा में, और बैठ जाइए वहाँ पे, आंखें बंद कर लीजिए, नाक से सांस लेनी है और मुंह से आपने सांस छोड़नी है।
जी।
इस तरह से पाँच मिनट के लिए सिर्फ, जैसे आजकल मोबाइल की बैटरी नहीं आती चार्जर, टर्बो चार्जर, पाँच मिनट में चार्ज कर देते हैं, ये वो, वो ये ब्रेन की टेक्निक है, ब्रेन का चार्जर है।
जी, जी, जी। जी। एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन हमारी मेंटल कैपेसिटी को बढ़ा देगी।
एकदम से एकदम से आपका जो ब्रेन के अंदर ऑक्सीजन का लेवल वो बढ़ेगा।
जी।
जैसे ऑक्सीजन का लेवल बढ़ेगा, जैसे गाड़ी के इंजन में अगर अच्छी क्वालिटी का पेट्रोल हम यूज़ करेंगे तो उसकी एफिशिएंसी अच्छी है।
उसकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है।
तो ब्रेन ये भी एक इंजन है, लगातार काम कर रहा है, इसमें अच्छी क्वालिटी ऑक्सीजन एक्सेस में मिलेगी तो उसकी एफिशिएंसी और बढ़ेगी। जो थकान है आपको पाँच मिनट के अंदर इससे इफेक्टिव कोई टेक्निक आपको रिजल्ट नहीं दिखा सकती है। कभी आप ट्राई करना, कभी हेडेक हो रहा आपको एक्स्ट्रा स्ट्रेस की वजह से या थकान होगी, पूरा दिन पढ़ रहे थे कुछ ना कुछ, सिर्फ पाँच मिनट के लिए इस टेक्निक को अप्लाई करना। मेरे फ्रेंड थे एक बार, मैं ही वाज अ जर्नलिस्ट, कि कहीं होटल में बैठे रिसेप्शन पे आ गए, वो मैं क्या क्या हुआ, कहते जी सवेरे से लगा हूँ मेरे को हेडेक हो गई। मैं क्या क्या करने, कहते हैं मैं रूम पे जा रहा हूँ, दवाई लेने जा रहा हूँ। मैं पाँच मिनट बैठोगे यहाँ, फ्लावर पॉट था वहाँ साइड में बैठा दिया। मैंने कहा ये टेक्निक करो। वो रूम जाने वापस गए, कहते I am feeling better, fresh, और फिर से काम पे लग गए।
ये बात तो कही जा सकती है कि ये सारी ट्रिक्स या टिप्स आपने पहले आजमाई हुई हैं और तभी जी, जी।
आजमाई है फिर उसकी उसी के बाद, क्योंकि खुद पे मैंने जब एचएस की तैयारी की तो सारी की सारी टेक्निक जो है खुद पे ट्राई की हुई हैं, जो अच्छी लगी उन्हीं को आगे यूज़ किया।
जी। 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 अ, सर अ, बहुत सी आपके पास बहुत सा अनुभव है इस चीज़ पे, बहुत सी टिप्स एंड ट्रिक्स भी रही होंगी जो आप अ, हम शायद कम समय के चलते नहीं उनको डिस्कस कर सकते।
हम्म।
तो मैं चाहूँगा कि ऐसा क्या ऐसा कोई सोर्स है, जैसे आपने कहा कि यूट्यूब चैनल्स हैं या आपने कहा कि बुक्स हमने लिखी हैं, तो कहाँ से लोग इनको एक्सेस कर सकते हैं, कहाँ से उनको ये डाटाबेस में उनको ये टिप्स एंड ट्रिक्स मिल सकती हैं?
हम्म। हाँ जी। आप अगर गूगल पे सर्च करेंगे इंडिया ब्रेन पावर, बिना स्पेस डाले India brain power, Facebook page भी है, यूट्यूब चैनल जिस पे कि ये सारी निमोनिक टेक्निक्स मैंने डाली हुई हैं।
जी।
कुछ यूनिवर्सिटीज़ में मेरे लेक्चर्स थे वो भी वहाँ पे दिए, इन टेक्निक्स को काफ़ी डिटेल में वहाँ पे बताया, वहाँ पे आप देख सकते हैं। अमेजॉन पे जो बुक्स अवेलेबल हैं, जो कॉम्पिटिशन्स की तैयारी कर रहे हैं, how to improve memory, study and exam techniques, psychology question papers, reasoning, essay writing tips, ये सारी की सारी चीज़ें आपको यूट्यूब पे, अमेजॉन पे या बाकी सोशल मीडिया पे मिल जाएंगी।
जी। सर अगर कोई पर्सनली भी आपसे इस तरह की ट्रिक्स सीखना चाहे तो क्या आप इस तरह की कोचिंग फैसिलिटी या कुछ इस तरह का प्रोवाइड करते हैं? कोई अगर आपसे बात करना चाहे या कोई ऐसी हेल्प लेना चाहे?
जी हाँ, एक इंडिया ब्रेन पावर नाम से ही एक व्हाट्सएप का नंबर है।
जी।
उस नंबर पे अगर किसी की कोई है अपनी कोई प्रश्न है, क्वेरी है, उसको पूछ सकता है। उसका number nine eight seven eight one zero six seven zero three. तो इस पे आप सिर्फ व्हाट्सएप करके जो हमारे व्यूअर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, व्हाट्सएप करके इस पे अपना जो प्रश्न है उसको पूछ सकते हैं।
जी।
कॉल करना क्योंकि पॉसिबल नहीं होता कॉल्स अटेंड कर पाना इतनी ज़्यादा, तो जब भी फ्री टाइम लगे तो उन्होंने अगर व्हाट्सएप पे कोई क्वेश्चन पूछा तो उसका रिप्लाई वहाँ पे दिया जा सकता है।
जी। डेफिनेटली आप समाज के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं अपनी प्रशासनिक सेवाओं के साथ में भी। आप आज हमारे इस कार्यक्रम में आए, आज आपने बहुत सी जानकारी हमारे दर्शकों को दी और मुझे उम्मीद है दर्शकों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, इससे आपने बहुत कुछ सीखा होगा और आप भी इन टिप्स को अपनाकर अपनी मेमोरी को बूस्ट करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो फिलहाल के लिए इस कार्यक्रम में बस इतना ही। अगली बार एक नए कार्यक्रम में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।